तो hello everyone, welcome to my YouTube channel Studyguide Tutorials. मेरे चैनल Studyguide Tutorials पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो मुस्कुरा दीजिए, आप लोग मेरे YouTube channel Studyguide Tutorials पे है, जहां पर आप लोगों को फ्री कंटेंट मैं प्रोवाइड करती हूं। तो गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अबाउट SBI CLERK 2021 के Exam के बारे में। तो जैसे कि आपको पता है कि आरआरबी ने अपना नोटिफिकेशन जारी कर दिया है आरआरबी पीओ और क्लर्क 2021 Exam के लिए। तो हमारे पास पॉसिबिलिटीज बन जाती है कि अब आपका जो SBI CLERK का Exam है वो ज़रूर हो सकता है, इसके चांसेस हैं, क्योंकि अब आप देख रहे हो कि ऑल ओवर इंडिया में अभी जब तक इतनी पैंडेमिक सिचुएशन थी, जब हम सारी उम्मीदें छोड़ चुके थे, तो अब सिचुएशन जब थोड़ी ठीक हो रही है तो आईबीपीएस ने आरआरबी का नोटिफिकेशन जारी किया है। तो मतलब ये एक पॉजिटिव थॉट है, ये पॉजिटिविटी है जो हम देख सकते हैं। देखिए गाइस, गवर्नमेंट को Exam ना लेने में कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि इससे हमारा देश जो है वो पीछे हो रहा है। अगर हम देखें कि अगर आपके Exam नहीं होंगे तो जो अगले साल वाले स्टूडेंट्स हैं वो आपके साथ आ जाएंगे। तो इस वजह से जो है वैकेंसी कम होने की वजह से, स्टूडेंट्स ज़्यादा होने की वजह से आप लोगों को जो, जो स्टूडेंट्स हैं उनको अपनी सीट नहीं मिलेगी। तो गवर्नमेंट भी ये जानती है कि Exam कंडक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन सिचुएशन ऐसी है कि वो ना चाहते हुए भी Exam नहीं ले पा रही है। तो जैसे ही सिचुएशन ठीक हो रहा है, आप देख रहे हो अभी मई मिड तक बहुत बुरा हाल था, लेकिन अब जून एक नई रोशनी लेकर आया है, सिचुएशन थोड़ी सी ठीक हो रही है। हमें उम्मीद है कि अब जो है हम लोग Exam आगे फ्यूचर में देख सकते हैं, आप लोग Exam लिख सकते हो। तो गाइस इसलिए आप लोगों को अपनी पढ़ाई नहीं छोड़नी है। देखिए जब भी Exam पोस्टपोन होता है तो उससे आप लोगों के थॉट जो है नेगेटिव हो जाते हैं। अब हम Exam पोस्टपोन हो गया उसमें तो आप कुछ नहीं कर सकते हो, लेकिन हाँ अपने थॉट को जो है वो आप पॉजिटिव की तरफ लेकर जा सकते हो कि इसमें आपकी ही भलाई है। शायद आपको थोड़ा सा और ज़्यादा टाइम मिल गया, शायद आपकी प्रिपरेशन थोड़ी सी वीक थी जिसको आप स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। तो गाइज ये जो समय है ना, ये आप सभी के लिए, हम सभी देशवासियों के लिए बहुत ज़्यादा थोड़ा सा क्रिटिकल समय गया था। उस समय अगर Exam हो भी जाते तो शायद आप नहीं जाते या आपके फैमिली मेंबर्स आपको जाने नहीं देते। तो अभी जो प्रेजेंट सिनेरियो है वो थोड़ा-थोड़ा ठीक है और ये आपकी और मेरी दोनों की जिम्मेदारी है और हम सबकी जिम्मेदारी है कि इस सिचुएशन को हम ठीक रखें, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करते हुए। तो गाइस आप लोगों को बस अपनी पढ़ाई करनी है, अच्छे से करनी है, बिल्कुल दृढ़ निश्चय से करनी है, अपने लक्ष्य को देखते हुए करनी है कि आपके अगले साल 2022 तक आपकी जॉब लग जाए, आप लोग टेंशन फ्री हो जाओ। ये जो किताबें हैं ये सब अब फिर उसके बाद आप लोगों को ज़्यादा पढ़ना ना पड़े। हम फ्यूचर के लिए तो पढ़ते रहते हैं, लेकिन इस पर्टिकुलर जॉब के लिए आपको पढ़ना ना पड़े। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग इसकी टेंशन थोड़ी कम ले रहे होगे और प्रिपरेशन अपनी ज़्यादा कर रहे होगे। तो गाइस देखो अब चांसेस क्या हैं, क्योंकि आप लोगों का आरआरबी पीओ और क्लर्क का Exam अभी हमारा, अ, जो है जुलाई अगस्त में हमने देखा कि नोटिफिकेशन में लिखा है। उन्होंने भी कोई एक्चुअल डेट नहीं दी है क्योंकि अभी सिचुएशन के अकॉर्डिंग ही डेट्स आएँगी। अभी हम कोई चीज़ नहीं बोल सकते हैं। अभी अभी गैदरिंग को गवर्नमेंट भी गैदरिंग नहीं कर सकती है, स्टूडेंट्स को एक जगह पे नहीं बुलाकर Exam दे सकती है। तो उन्हें भी पता है कि सिचुएशन थोड़ा सा ठीक होगा तो ऑफकोर्स आपका Exam कंडक्ट करवाएँगे। बट अभी जो है जुलाई अगस्त की डेट आई है, तो अगर हम देखें कि जो जो चीज़ें ठीक होती चल रही है, आप देखोगे जून स्टार्टिंग से हम थोड़ी चीज़ें ठीक होते हुए देख रहे हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली आपका जो Exam है वो जून एंड या फिर जुलाई फर्स्ट वीक में हो सकता है SBI CLERK का, क्योंकि एसबीआई ने अपनी मेंस की डेट तो दे ही रखी है, तो हमें पता है कि अब प्री की डेट जो है उसके उससे पहले होना चाहिए। तो अगर सिचुएशन ठीक रहा तो ऑफकोर्स ऑफकोर्स एसबीआई जो है अपना Exam कंडक्ट करवाएगा, आपको बताएगा कि आपका Exam कब है। अब एकदम से नोटिफिकेशन जारी हो गया 20 जून को, सपोज कि आपका 30 जून को Exam है, तो आपके पास सिर्फ 10 दिन बचेंगे गाइस तैयारी करने के लिए। तो गाइस आप लोगों को बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से अपनी तैयारी आज से करने की, जैसे ही आपका नोटिफिकेशन आए, जैसे ही आपका डेट आए, तो आप लोग उस, उस वजह से डरो नहीं कि यार एकदम से Exam आ गया, क्योंकि कई स्टूडेंट्स तब तैयारी करते हैं जब नोटिफिकेशन आता है। तो ये गलती आपको नहीं करनी है, तैयारी करते रहना है, रुकना नहीं है। मैं ऑलरेडी डेली क्लासेस ले रही हूँ, आप लोगों के पजल सेशंस भी ले रही हूँ, मॉक टेस्ट भी ले रही हूँ, ताकि आपकी तैयारी में कोई कमी ना रहे। इसलिए गाइस प्लीज़ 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 आप लोग जो है तैयारी मत छोड़िए, पढ़ते रहिए। बिल्कुल आपको कहीं पर भी एक परसेंट भी स्किप नहीं करना है, बस डेली आप लोगों को पढ़ते रहना है। एसबीआई अपने नोटिफिकेशन जारी कर देगी। अब एकदम से ही आया ना आरआरबी का नोटिफिकेशन कि आपका Exam होगा, आपको और मुझे उम्मीद तो थी नहीं, लेकिन एकदम से आया क्योंकि सिचुएशन देखा कि थोड़ी कंट्रोल हो रही है तो उन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया। अब जैसे ही देखेंगे कि सिचुएशन ठीक हो रही है तो वो Exam कंडक्ट करवाएँगे, ठीक है ना। ऐसी ही एसबीआई जो है वो Exam कंडक्ट जरूर करवाएगा, बस आपको अपनी मेहनत, अपनी पढ़ाई को छोड़ना नहीं है। ये गलती आपको उन स्टूडेंट्स में नहीं होना चाहिए जो ये गलती करते हैं कि आप अपना अपनी तैयारी के लिए जो है, अपनी Exam के लिए वो तैयारी नहीं करते हैं। तो ये गलती आपको नहीं करनी है, बस मेहनत करते जाना है और इस चैनल पे बने रहना है गाइस। ये मेरा अपना यूट्यूब चैनल है जहाँ पर मैं आपको पढ़ाती हूँ, तो कोशिश कीजिए। मैं कोई आपको एक्चुअल डेट नहीं बोल रही हूँ कि आपका थर्टी जून को या फिर फर्स्ट जुलाई को Exam हो जाएगा। I am just saying my opinion कि किस तरीके से आपका Exam हो सकता है, चांसेस क्या हैं, कब हो सकते हैं, तैयारी रोकनी नहीं है, ठीक है ना। तो प्लीज़ इसको जो है समझिए, बात को समझिए, हर कोई आपको नहीं समझाता है, ठीक है। आ, हो सकता है फैमिली में घर पे भी कहे कि चलो कोई बात नहीं, Exam नहीं है, घर के दस काम कर लो, ऐसा नहीं करना है, काम कीजिए लेकिन अपनी पढ़ाई को छोड़िएगा मत, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये थोड़ा सेशन मोटिवेटेड रहा हो। अब आप अपनी तैयारी अच्छे से करेंगे, पढ़ेंगे, बैठेंगे और पढ़ाई करते रहेंगे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जो है मस्त रहिए और पढ़ते रहिए। Bye bye, take care guys, मिलते हैं हम अपनी क्लासेस में।